दोस्तों अपने अगर हमारे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले गंटे को भी दबादें कि हम लागते रहते हैं नहीं बिजनेस आइडियाज और नहीं जनकारी केवाल आपके लिए दोस्तों वीडियो में जो मसीन आपको दिख रही है वो है अलमोनियम पाइल से कंटेनर बनाने की मसीन जिसे अलमोनियम फाइल कंटेनर मेकिंग मसीन कहते है और आपको बजार में यह मसीन संगल कैविटी डवल मॉड़् और 3 cavity mold के साथ semi-automatic और fully automatic में मिन जाएगी और इस machine के जड़िये अलग-अलग size और design के container और plate को बनाना बहुत ही असान है जैसा कि आपको वीडियो में दिख रहा है machine में एक side almonium foil का roll लगा हुआ है और machine में लगे die के हिसाब से machine अपने आप almonium foil के box त्यार कर रही है और ऐसे plant को actual एक operator और दो helper की मदद से बड़े अराम से चला सकते हैं तो दोस्तों पहले इसके manufacturing process को देखते हैं और फिर समझते हैं कि इस business को सुरू करने में total investment कितना लाएगा कौन-कौन से registration की जुरत होगी, marketing कैसे कर सकते हैं और raw material से machine कैसे करी सकते हैं तो बड़ियो देखते रही है दोस्तों machine से जो waste निकल रहा है यह waste भी बिग जाता है यानि waste को भी आधेस ज़्यादा rate पे बेचा जा सकता है और अगर बात करें almonium foil container बनाने की machine की यानि जैसे machine की capacity रैसा machine का price और अगर आपके पास finance की problem है तो आप manufacturing unit के तहद आप loan के लिए भी apply कर सकते हैं और ऐसे plant के लिए loan ही बड़ी असानी से मिल जाता है दोस्तों अगर बाब करें almonium foil container के marketing की तो इसका इस्तुमार लगबग हर restaurant, hotels, डाबा, food stalls, supermarket, bakery shop, sweet shop, इत्यादी के द्वारा किया जाता है उनके द्वारा त्यार foods, sweets को pack और serve करने के लिए क्योंकि almonium foil में pack किये गए खाने को बीना खराब हुए ज़्यादा ज़्यादा देर तक रखा जा सकता है और इस business में success के लिए आपको market में थोड़ी research करनी होगी आपको पता करना होगा कि आपके competitor किस quality का container बना के किस price में बेच रहे हैं और इसके लिए आपको hotels, restaurant, bakery shop, इत्यादी से contact बनाने होगी और उनकी requirement को पता करना होगा इसके अलावा आप अपने area के wholesaler और distributor को भी अपनी pricing और sample दिखाएं और market के हिसाब से अपना price सेट करें और शुरुआत में उस size और design के container बनाए जिनकी demand सबसे ज़्यादा है यानि जो ज़्यादा भिकरा है और गाहों से ज़्यादा सहरों में इसे promote करने की कोशिस करें वही दोस्तों इस business के लिए जो main raw materials से हो है aluminium foil और इसके supplier आपको हर बड़े सहर में मिल जाएंगे जिनकी जरिया आप इस business के लिए raw materials खरीब सकते हैं दोस्तों आपको यह aluminium foil बजार में अलग-अलग micron में मिल जाएगा जैसे 7 micron, 9 micron ये 11 micron इत्यादी और आप अपनी जुरूत के हिसाब से यह rule order कर सकते हैं और आपको aluminium foil के अलावा अपने दुवालत त्यार container को pack करने के लिए कुछ packaging materials की भी जुरूत होगी यह एक फगटर बॉक्स देख रहे हैं तो हमारे चानल को सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल आइकन को भी दवाली जिए इससे हमारे चानल पर जो भी वीडियो अप्लोड किये जाएंगे उसकी सूचना आपको प्लीज वीडियो में इसनाई गूत करता हूं कि अपनी वुडियो जूर पसंद आई होगी तो प्लीज वुडियो को लाइक और सेर करना ना आप गोले और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि नहीं बिजनेस आडियेस पुचे सब्सक्राइब कर लें आपके पूश्य आ